Manav Samachar, मानवता के हक में।
बिस्मिल्लाह मस्जिद रज़ा नगर, वहाँ पर एक अंदाज़न उम्र चालीस से पैंतालीस साल, तीन रोज़ कबल उनकी जो बीवी थी वो अपने मैके में चालीस गाँव या जो भी गांव था वहाँ गई हुई थी अपने बच्चों के साथ में। और ये जो शख्स का इंतकाल हुआ है तीन रोज़ कबल उनका घर में इंतकाल हो गया और किसी को पता ही नहीं था। और आज जो है तो उनकी बच्ची कोशिश की कि यार वालिद को क्यों फ़ोन नहीं लग रहे, फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे, जो भी वजह से उन्होंने सुबह अपने खालू को फ़ोन किया और बोला तो सुबह ग्यारह बजे इस बात का महल्ले वालों के ज़रिए और कुछ लोग वहाँ घर पर गए, इंकशाफ हुआ। और फिर खालिद भाई इसके को भी फ़ोन आया, हमारे सोशल वर्कर है जो, तो ये भी वहाँ फ़ौरन पहुँचे और इन्होंने वहाँ पर पौरवाड़ी पुलिस स्टेशन के बड़गुजर साहब और दीगर लोगों को वहाँ बुलाया, शफीक भाई को, मेरे को भी एक बंदे ने फ़ोन किया, हम लोग वहाँ पहुँचे, वहाँ से डेड बॉडी को निकाल के हम लोग सिविल हॉस्पिटल में लाए और अभी यहाँ पे जो कानूनी कार्रवाई है वो तो कर रहे हैं।
मामला ऐसा है कि जो बॉडी दो या तीन दिन की होती है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। तो वो सिविल हॉस्पिटल जो हमारा ये है ना, ये सामान्य रुग्णालय है, ये सिविल हॉस्पिटल नहीं है। और पी एम के जो एक्सपर्ट होते हैं ना, वो ज़िला लेवल के ऊपर जो हॉस्पिटल सिविल हॉस्पिटल होता है उसके अंदर एक्सपर्ट होते हैं। तो जो सामान्य रुग्णालय मतलब छोटा जो हॉस्पिटल होता है वहाँ के जो डॉक्टर रहते हैं ना, वो रिस्क नहीं लेते। तो फिर भी हम लोगों ने कोशिश करके यहाँ पर आने के बाद हमारे सोशल वर्कर सभी लोग मिलकर, पुलिस वालों के साथ मिलकर हमने जो भी कानूनी प्रोसीजर होने के बाद वो करने के बाद हमने डॉक्टरों को उनके घर वालों की एक लेखी दी। इन्होंने लिख कर दिया बाकायदा कि हमारा कोई ऐसी कंप्लेन वगैरह नहीं रहेगी, आप लोग यहीं पे हम लोगों को पी एम करके दो। एक एफिडेविट वगैरह करके हम लोगों ने यहाँ पर दिया और देने के बाद अभी छः बजे के करीब में अभी हम लोगों को यहाँ से डेड बॉडी मिली। अब ताबे में मिलने के बाद यहीं पे वो इतनी ज़्यादा मतलब गल चुकी थी कि वो आ, हमारे ज़िया भाई और सोशल वर्कर सभी लोगों ने मिलकर, उनके घर वालों ने मिलकर वहाँ से कोशिश करके उसको जिस वक्त उतारा, उतारने में काफ़ी मतलब बदबू वहाँ पर महल्ले में फैल गई थी, इतनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी। तो वह महल्ले में ना ले जाते हुए यहीं पे उनको नहलाकर और कफन वगैरह पहनाकर यहीं से उनके घर वाले पूरे रिश्तेदार आएंगे और यहाँ से वो लोग सिविल हॉस्पिटल से वो डेड बॉडी नहलाकर कब्रिस्तान लेकर चली जाएंगे।
हाँ, हादसात की असली वजह कुछ सामने आई है अभी?
वजह तो कुछ समझ में नहीं आई है, क्योंकि जो हिसाब से पुलिस वालों ने इनकेस पेपर वगैरह भरा उसके अंदर ये डिटेल डाली गई है कि अंदर से कड़ी लगी हुई थी और खिड़की भी तोड़कर, बाकायदा खिड़की तोड़कर और दरवाज़ा खोला गया है। तो अंदर जाने का एक ही रास्ता था और अंदर से कड़ी लगी थी, कोई बाहर मतलब आने जाने वाला मामला ही नहीं था, तो कोई ऐसे मामला था ही नहीं। और वो हादसाती मौत उसको उन लोगों ने दाखिल किया है।